हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा और इस वीडियो के अंदर आज मैं आपको दिखाऊंगा कि Binance पे API Setup कैसे करते हैं। बहुत ज़्यादा क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं और इस पर मैंने वीडियो नहीं बना रखी थी, तो आज मैं जो वीडियो आपको लाइव देने वाला हूँ इसके बाद आप API Setup कर पाओगे, उसके बाद आप Binance के अंदर फ्यूचर पे ट्रेडिंग कर पाओगे, मार्जिन पे ट्रेडिंग कर पाओगे और एक्सचेंज पे ट्रेडिंग कर पाओगे। जो तीनों टाइप की ट्रेडिंग Binance सपोर्ट सपोर्ट करता है वो तीनों आप कर पाओगे। तो एक ये बेसिक वीडियो है और ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है क्योंकि इसके अंदर आपको API क्रिएट करना है और उसे ऐड करना है, सारी चीज़ें बताई गई हैं। तो सबसे पहले मैं जो आज आपको डेमो दिखाने वाला हूँ वो फ्यूचर ट्रेडिंग का दिखाने वाला हूँ। ये मेरा अकाउंट आप देख सकते हो। तो सबसे पहले आपको बेसिक क्या करना है वहां से बात करते हैं। बेसिक पे आते हैं तो आपको नेक्स्ट लेवल वेबसाइट पे जाना है और यहाँ जाने के बाद साइन अप करना है। साइन अप करने के बाद आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर आपका यूजर नेम शो होगा। I repeat, आपको यहाँ पर आपका यूजर नेम शो होगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आप डैशबोर्ड पे आ जाओगे। एक बार ऊपर आप डैशबोर्ड का लिंक देख सकते हो, NextLevelBot dot com slash dashboard, ये डैशबोर्ड का लिंक है। जब आप इस लिंक पे आ जाओगे, एज अ न्यू हो आप, तो आपको मेंबरशिप पे जाना, आप मेंबरशिप देख सकते हो। जैसे ही आप कर्सर को लेके इधर आओगे मेंबरशिप दिखेगी आपको। सबसे पहले मेंबरशिप लेनी है जो ट्रिपल नाइन पर मंथ पे। आप ये मेंबरशिप जैसे ही लोगे उसके बाद आपको क्या करना है, ऊपर एक ऑप्शन दिख रहा है API क्रेडेंशियल, आपको API क्रेडेंशियल पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ये कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। यहाँ पर जो ब्रोकर हम सपोर्ट करते हैं या जो एक्सचेंज हम सपोर्ट करते हैं उनके नाम दिख रहे हैं। तो आपको क्या करना है, आपको अपने ब्रोकर पे अपने एक्सचेंज पे क्लिक करना है। जैसे कि अभी हम Binance की वीडियो बना रहे हैं तो हम ऐड API Binance के ऊपर करेंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे हमारे सामने ये वाला डैशबोर्ड आ जाएगा। यहाँ पर हमें API ऐड करने के लिए बोला जा रहा है। तो एक चीज का ध्यान रखना, जब भी आप जिस चीज पे क्लिक करते हो उस चीज का सेलेक्टेड लिखा हुआ आता है और जैसे कि मैं अब Alice blue कर देता हूं तो ये सिलेक्टेड हो जाएगा। अब इसकी API ऐड होगी। तो आपको Binance पे क्लिक करके ध्यान रखना है, यहाँ सिलेक्टेड लिखा है, अगर सिलेक्टेड दिख रहा है आपको then आप API को सेव कर पाओगे। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर API पे कोई भी नाम दे दीजिए, XYZ जो भी आप नाम रखना चाहते हो, और यहाँ पर आपको की चाहिए और यहाँ पर आपको सीक्रेट की चाहिए। ये कैसे मिलेगी ये थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है Binance की, जो Binance dot com है, आप देख सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, अपने यूजर प्रोफाइल में जाना और API मैनेजमेंट में जाना है। जैसे आप API मैनेजमेंट में जाओगे आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आएगा जो कि अभी हट गया क्योंकि मेरे पास पहले से API क्रिएट है। आपको क्या करना है, आपको एक न्यू API क्रिएट करनी है। तो आप लिखोगे यहाँ पर कुछ भी, आप अपनी API का नाम दे सकते हो। मैं अभी लिख देता हूँ न्यू वन, इसको मैं नाम दे देता हूँ न्यू वन और मैं क्रिएट कर देता हूँ। जैसे मैं इस पर क्रिएट करूँगा ये मेरे से सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछेगा जो कि मेरी एक ईमेल आईडी पे मेरा कोड गया वो मुझे डालना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर टू एफ ए डालना पड़ेगा। तो मैं कोड ले लेता हूँ। इस कोड के लिए मैं गेट कोड पे क्लिक करूँगा, ये ईमेल पे मेरी कोड भेज देगा और मैं इसे अब अपनी ईमेल पे लॉगिन करके देख लेता हूँ ये मेल पे आया नहीं आया। आ गया, तो मेल पे आ गया मेरे। मैं आपके सामने उस कोड को लेके आता हूँ।
मैं ये लेके आया और ये कोड है कुछ इस तरीके से, मैंने इसे कॉपी पेस्ट कर दिया। उसके बाद मैंने इसमें टू एफ ए लगा रखा अपने अकाउंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, जो कि मैं यहाँ से ओपन करता हूँ और Binance का ये कॉपी करके ये यहाँ पर डाल देता हूँ, ये सबमिट करता हूँ। जैसे मैं सबमिट करूँगा अब ये मुझे परमिशन दे देगा कि आपकी एपीआई की ये है और आपकी सीक्रेट की ये है। अब आपको यहाँ पर एक चीज़ ध्यान से देखनी जो मैं कह रहा हूँ। सबसे पहले तो आपको इसे कॉपी करना है, एपीआई की को अपने इस बॉक्स पे आना है और यहाँ पर इसे ऐड कर देना है। मैं ऐड कर देता हूँ, नाम हम दे देते हैं न्यू वन, वो वही नाम दे देते हैं, आप कुछ भी नाम दे सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। उसके बाद हमें सीक्रेट की ऐड करनी है, इधर दोबारा जाएंगे हम और हम इस सीक्रेट की पे डबल क्लिक करेंगे, ये पूरी सिलेक्ट हो जाएगी। कंट्रोल सी से कॉपी करेंगे, आप ऐसे भी कॉपी कर सकते हो और जैसे मर्जी कॉपी करो, और उसके बाद यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। पेस्ट करने के बाद इसे सेव कर दीजिए, जिससे जैसे ही आप सेव करोगे आपके नीचे ये बॉक्स के अंदर आपको दिखेगी न्यू वन नाम से आपने एपीआई कर रखी है। अब आपको क्या करना है, इसे एक्टिवेट करना है। जब तक ऑर्डर नहीं जाएंगे जब तक ये एक्टिवेट नहीं होगी। तो जैसे मैं एक्टिवेट करूंगा तो ये एक्टिवेटेड हो जाएगी, ये हो गई। अब आपकी एपीआई कनेक्ट है, अब आपको कुछ भी नहीं करना, आप ऑर्डर डालते रहो डालते रहो जब तक आपको डालने, आपका पीसी ऑन हो ना हो उससे मैटर नहीं करता, आपके ऑर्डर जाते रहेंगे। पर अभी आधा काम हुआ है, अभी एक चीज़ और दिखा दूं। आप इधर आओगे, यहाँ आने के बाद सबसे पहले आपको परमिशन देनी है कि आपको एपीआई को परमिशन क्या क्या देनी है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको एडिट पे क्लिक करना है। जैसे आप एडिट पे क्लिक करोगे ये ऑप्शन आपके नीचे वाले ऑन हो जाएंगे। तो कभी भी आपको ध्यान रखना है इनेबल विड्रॉ नहीं करना, इस चीज़ को आपको ऑन नहीं करना है। और बाकी चीज़ें आप ऑन कर दोगे, जैसे मैं मार्जिन ट्रेडिंग करना चाहता हूँ इस एपीआई के साथ और फ्यूचर ट्रेडिंग करना चाहता हूँ, तो इन चीज़ों को मैं ऑन कर देता हूँ और उसके बाद मैं इसे सेव कर देता हूँ। जैसे मैं सेव करूँगा टू एफ ए मांग रहा है दोबारा से, क्योंकि मैंने सिक्योरिटी लगा रखी है इसलिए मांग रहा, हो सकता है आपसे आपका एस एम एस मांगे, और मैंने ये ऐड करा, अब ये ऐड हो गई। तो आप देखोगे यहाँ ऐड हो गई। उसके बाद आपको अपने एक्सचेंज पे जाना है, अपना फ्यूचर खोल लेना है। अब यहाँ पर लोग क्या गलती करते हैं, बहुत बड़ी गलती करते हैं, वो हैज मोड ऑन करके रखते हैं और ऑर्डर लगाते हैं, ऑर्डर नहीं लगते हैं। एज अ एग्जांपल सबसे पहले आपको देख लेना आपके में हैज मोड तो ऑन नहीं है, तो आप जो न्यू वेबसाइट है इनके उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। आप इधर जाओगे थ्री डॉट पे, यहाँ दिखेगा पोजीशन मोड, आप इस पर क्लिक करोगे, अगर आपका हैज मोड ऑन है तो आपका ऑर्डर नहीं जाएगा। आपको इस मोड को ऑन रखना है, वन वे मोड, मतलब इसमें आप ओनली बाय कर सकते हो या शॉर्ट कर सकते हो, लॉन्ग कर सकते हो या शॉर्ट कर सकते हो। हैज मोड में आप सेम टाइम में लॉन्ग शॉर्ट दोनों कर सकते हो। तो हमें वन वे मोड ऑन रखना है जब भी ये एपीआई काम करेगी। बाय डिफॉल्ट मेरी ऑन है, अगर आपकी ऑन नहीं है तो आप इसे ऑन कर लीजिए। ये भी काम खत्म हो गया। अब आ जाते हैं हम सेंटेक्स पे। तो थोड़ा सा नीचे करता हूं मैं आपके सामने। यहाँ आप देखोगे कोई भी पोजिशन नहीं है, कोई भी ऑर्डर नहीं है। अब आपको इसी वीडियो के अंदर एक लिंक मिलेगा जो Pastebin का है, जो कि अभी के लिए हमने ना साइट पे इंप्लीमेंट नहीं करा, आपको यहाँ से कोड उठाने पड़ेंगे। तो थोड़ा सा इसको डिटेल में बता देता हूँ। सबसे पहले हमने Binance एक्सचेंज के कोड डाल रखे हैं। Binance एक्सचेंज मतलब जो एक्सचेंज है जहाँ आप XRP वगैरह वगैरह को बाय सेल कर सकते हो। उसके बाद हमने Binance मार्जिन के कोड डाल रखे हैं जिससे मार, आप मार्जिन ट्रेडिंग कर सकते हो।
और सबसे लास्ट में जाओगे तो Binance फ्यूचर के कोड डाल रखे हैं, जो कि मैंने अभी आपके सामने डैशबोर्ड ऑन कर रखा है। ये Binance फ्यूचर का है। इसके अंदर आपको 150x लेवरेज मिलती है। इस मीन कि आपके पास अगर एक लाख रुपए तो आप एक करोड़ पच्चीस लाख की ट्रेड पकड़ सकते हो। तो एक चीज का आपको ध्यान रखना है, सबसे पहले आपको अपना जो भी आपका लेवरेज है वो सेट कर लेनी है। मैंने ट्वेंटी एक्स सेट कर रखी, जो भी ऑर्डर आप डालोगे वो बाय डिफॉल्ट ट्वेंटी एक्स में जाएगा। उसके बाद आप जो भी यहाँ पर मोड ऑन करना चाहते हो, क्रॉस या आइसोलेट, आप उनमें से एक चूज कर सकते हो। आई थिंक आइसोलेट बेस्ट रहेगा। आप क्रॉस करना चाहते हो आप क्रॉस भी कर सकते हो। मैं दोनों पे अभी आपको करके दिखा दूंगा। इसी ए, ए, इसी बहाने मेरा भी डेमो पूरा हो जाएगा कि हाँ ये दोनों काम कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं। अब आ जाते हैं हम कोड पे फिर से। तो हम Binance फ्यूचर की बात करेंगे। अभी Binance फ्यूचर के अंदर आप देखोगे काफी सारे कोड हैं। पहले मार्केट ऑर्डर कोड, जिसके अंदर नीचे ऊपर वाला बाय का कोड है, नीचे वाला सेल का कोड है, मतलब लॉन्ग और शॉर्ट। उसके बाद है लिमिट ऑर्डर कोड, जिसके अंदर आप बिडिंग करते हो, ऊपर वाला बाय का है, नीचे वाला शॉर्ट का है। उसके बाद है fully automation code. Fully automation क्या होता है? फुल्ली ऑटोमेशन मतलब ये होता है कि अगर आपका कोई पुराना ऑर्डर लगा है उसे क्लोज कर दिया जाए और नया ऑर्डर ऐड कर दिया जाए। एज एग्जाम्पल, मैंने अभी बोट को स्टार्ट करा और बाय का सिग्नल आ गया और मैंने ये कोड पेस्ट कर रखा है, तो कोई मेरा पुराना ऑर्डर तो है नहीं, तो ये क्लोज करेगा, इसे पोजीशन क्लोज की नहीं मिलेगी, नई बाय की पोजीशन ऐड कर देगा। उसके बाद मेरा सेल का सिग्नल आएगा, तो मेरा सेल के सिग्नल में ये वाला कोड है, तो ये पुराने ऑर्डर को क्लोज करेगा, अभी इसे बाय का कोड मिलेगा, बाय का ऑर्डर मिलेगा हमारी पोजीशन में, अभी आपको लाइव दिखा भी दूंगा, उसे क्लोज करेगा और नया ऑर्डर सेल का डाल देगा। ये है फुल्ली ऑटोमेशन। उसके बाद है कैंसिल ऑर्डर। कैंसिल ऑर्डर ये काम करता है कि अगर आपने कोई बिडिंग लगा रखी है लिमिट ऑर्डर में, उसे कैंसिल करने के लिए यहाँ दो कोड है। एक कोड से आप सारी बिडिंग को कैंसिल कर सकते हो, जितनी भी सिंबल आपने, जितनी भी स्क्रिप्ट ऐड कर रखी है, जैसे रिपल, इथीरियम, XRP, जो भी आपने लिमिट ऑर्डर लगा रखे सबको एक साथ कैंसिल कर देगा। एक है कि आप सिंबल के साथ टारगेट कर रहे हो, इसके अंदर आप बता रहे हो कि वो BTC है और आप उसको यू मतलब BTC के अंदर आप काम कर रहे हो और USDT मार्केट है, उस चीज को आप कैंसिल करना चाहते हो, तो इस चीज से आप उसको कैंसिल कर सकते हो। अच्छा, क्लोज पोजीशन क्या है? बहुत लोग है ना इस चीज को बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड कर देते हैं। क्लोज पोजीशन अगर आप ट्रेडिंग व्यू पे कोई टी एस एल मतलब ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज कर रहे हो, टेक प्रॉफिट यूज कर रहे हो या स्टॉप लॉस यूज कर रहे हो, उस अलर्ट्स के अंदर आप इस कोड को डालोगे और जैसे वो ट्रिगर होगा आपकी सारी पोजीशन क्लोज हो जाएगी, जो भी आपने Binance के अंदर फ्यूचर के अंदर ले रखी है। पर आप चाहते हो कि हाँ पर्टिकुलर एक ही पोजीशन क्लोज हो, मतलब एक ही सिंबल की, एक ही स्क्रिप्ट की क्लोज हो, तो आपको ये वाला सिंबल यूज करना है। इसके अंदर आपको बस चेंज ये करना है, सपोज मानो मैं इथीरियम के अंदर पोजीशन क्लोज कराना चाहता हूं तो आपको यहाँ पर ETH लिखना है और उसके बाद USDT तो आपकी मार्केट है ही, क्योंकि Binance फ्यूचर USDT मार्केट पे ही चलता है।
उसके बाद ये नीचे टेक प्रॉफिट के कोड और थोड़े से एक्स्ट्रा कोड है, इसकी एक पर्टिकुलर वीडियो बना दूंगा। अगर आप official take profit stop loss use करना चाहते हो देन ये कोड है, पर इसकी वीडियो एक अलग से बनाऊंगा क्योंकि ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। अभी के लिए हम क्या करते हैं, एक बाय का कोड कॉपी करते हैं ऐसे का ऐसा आपके सामने। ये मैंने राइट क्लिक करा, कॉपी करा। इसके अंदर बाय डिफॉल्ट जो मैंने क्वांटिटी लिखी है, आप देखोगे क्वांटिटी इक्वल जीरो पॉइंट फाइव है, मतलब पाँच लाख सतोशी है। तो इसको हम एक लाख सतोशी करके अभी ऑर्डर लगाएंगे। सबसे पहले हम अपने ट्रेडिंग व्यू अकाउंट पे जाते हैं। आप यहाँ कोई भी इंडिकेटर लगा सकते हो जो आपका दिल करे। अभी के लिए जैसे एज एग्जांपल के लिए आप सुपर ट्रेंड कोई भी इंडिकेटर लगा दो, डजेंट मैटर, बट मैं अभी के लिए एक हॉरिजॉन्टल लाइन लगाऊंगा जिससे मैं आपको ऑर्डर ट्रिगर करके दिखाऊंगा। तो अभी के लिए क्या करते हैं, हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेते हैं, इस पर राइट क्लिक करते हैं, ऐड अलर्ट करते हैं। अब थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड चीज आ रही है। सबसे पहले आपको अपने फिर से ट्रेडिंग व्यू पे NextLevelBot पे जाना है और डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। डैशबोर्ड पे क्लिक करने के बाद ये आपका यहाँ पर Binance का वेबहुक यूआरएल है। आप जैसे इस पे क्लिक करोगे ये आपका कॉपी हो जाएगा। आपको इसको यहाँ पर पेस्ट करना है। बाय डिफॉल्ट यहाँ पर ये क्लिक नहीं होगा अगर आप नए हो, आपको इस पे क्लिक करना है और उसको ऐड करना है जब भी आपका ऑर्डर जाएगा। उसके बाद आपको जो हमने कोड पेस्ट करा था यहाँ आप एज अ कुछ भी लिख सकते हो। तो अभी के लिए हम क्या लिखते हैं, इधर लिख देते हैं लॉन्ग, ठीक है जी। लॉन्ग क्या Binance लिख देते हैं, Binance लिख देते हैं। आप जो भी लिखना चाहते हो लिख सकते हो। उसके बाद हम इंटर मारेंगे, अपने Binance के कोड पे जाएंगे और इसे कॉपी कर लेते हैं। पाँच लाख सतोशी वाला कोड जो था इसे हमने कॉपी करा और इसे कॉपी करने के बाद हम इसे डाल देते हैं। इसके अंदर हमने पहले से ही डिसाइड कर रखा है कि हमें लॉन्ग साइड करना है और हमारी क्वांटिटी पाँच लाख सतोशी है और ये मार्केट ऑर्डर है, मार्केट में बाय कर लें, ठीक है जी। अब ये मैंने कर दिया और मैंने क्रिएट कर दिया। जैसे मैंने क्रिएट करा मेरा यहाँ अलर्ट्स बन जाएगा। आप देख सकते हो ये अलर्ट्स बन गया। मैं अभी हाइड ऑफ कर देता हूँ तो ये हाइड ऑफ हो जाएंगे, जो भी इनएक्टिव हैं वो ऑफ हो जाएंगे, ओनली इनएक्टिव ही शो होगा। ये भी बंद कर देता हूँ मैं, ऑफ कर देता हूँ। हाँ, अब ये आपके सामने Binance नाम से एक अलर्ट्स बन गया, आप कोई भी नाम दे सकते हो। अभी आप यहाँ देखोगे तो मेरा कोई भी पोजीशन नहीं, पोजीशन में जीरो है। अब आपके सामने मैं इस चीज़ को ट्रिगर कराऊंगा। जैसे ये ट्रिगर होती है यहाँ पर एक अलर्ट्स आएगा। अब ये देख सकते हो ये ट्रिगर हुई और अगर हम Binance पे जाएंगे तो ये देखिए पाँच लाख सतोशी से मेरा ऑर्डर आ गया। अगर आप यहाँ देखोगे तो फाइव जो आइसोलेट के अंदर ये ऑर्डर आया है और दूसरा इसके अंदर जो लेवरेज यूज हुई है वो बाय डिफॉल्ट जो हमने ऊपर पहले सेलेक्ट करी थी वही यूज हुई है। अभी के लिए हम इसे क्रॉस कर देते हैं और क्रॉस करने के बाद हम इसे कंफर्म कर देते हैं। तो ये कह रहा है the margin mode is the okay. अभी मेरी कोई पोजीशन ओपन है इसकी वजह से ये कह रहा है कि आपका क्रॉस ओपन नहीं होगा। एक बार हम इसे मार्केट में सेल कर देते हैं मैनुअली और दोबारा से ओपन करने की कोशिश करके देखते हैं और हाँ अब ओपन हो जाएगा। ये हमारा क्रॉस मोड ओपन हो गया, ये आप देख सकते हो। अब मैं दोबारा से इस ऑर्डर को डालूंगा आपके सामने। ये मैं दोबारा गया और मैं इसे दोबारा से ट्रिगर कराता हूँ। तो ये क्या है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, इसकी कंडीशन क्या है, ये वन टाइम काम कर रही है, उसके बाद ये डीएक्टिवेट हो जा रही है, तो इसलिए यहाँ से चले गया था। ग्रीन का मतलब होता है एक्टिवेट, ऑरेंज का मतलब होता है ये आपकी कमांड ट्रिगर होने के बाद डीएक्टिवेट हो गई है, और रेड का मतलब होता है कि आपने मैनुअल डीएक्टिवेट करी है। तो अभी ये एक्टिवेट हो गई, मैं दोबारा ट्रिगर कराता हूँ आपके सामने।
जैसे ट्रिगर कराऊंगा यहाँ अलर्ट्स आएगा, तो हम वेट करते हैं अलर्ट्स का। आप देख सकते हो कंसोल लॉग में पहले वाला अलर्ट्स है, तो अभी तक अलर्ट्स नहीं आया और ये अलर्ट्स आ गया। अब हम Binance पे चलते हैं और यहाँ पर आप देखोगे ऑर्डर भी आ गया, नोटिफिकेशन आपने साइड में देखी ली होगी। तो आप ये देखोगे ये ऑर्डर आ गया, 20x leverage के साथ ये ऑर्डर आ गया है। इस तरीके से आपका ऑर्डर लगता है, मार्जिन के अंदर के क्रॉस आया है। तो आप जो भी ट्रेड करना चाहते हो, आइसोलेट पे करना चाहते हो या क्रॉस पे करना चाहते हो, दोनों कर सकते हो, पर हैज मोड नहीं होना होगा जो मैंने वीडियो में बताया था। ये आपने देख लिया। अब मैं आपको थोड़ा सा पीछे ले चलता हूँ। अब यहाँ पर एक फुल्ली ऑटोमेशन का कोड है। जैसे कि अभी हमारे पास एक बाय की पोजीशन है, सपोज मानो मेरा सेल का सिग्नल आता है तो मेरी पुरानी पोजीशन क्लोज हो जाए, नई पोजीशन सेल की डल जाए, उसके लिए मुझे ये कोड कॉपी करना है। कॉपी करा मैंने और इधर आया, मैं एक लाइन और ले लेता हूँ और इसका कलर मैं चेंज कर देता हूँ, आपके सामने रेड कर देता हूँ और इसके अंदर मैं कोड को ऐड करूंगा। तो मैं इधर लिख देता हूँ सेल, एज अ टैग दे, दे रहा हूँ मैं सेल, आप कुछ भी लिख सकते हो, वो आपकी मर्जी है। मैंने सेल दे दिया, इंटर कोड डाल दिया। अच्छा, मैं एक बात और आपको रिपीट कर दूं, जो webhook URL last time आप डालते हो, लास्ट अपडेट करते हो, बाय डिफॉल्ट आपको शो होता है। अगर मैं इसमें अभी कुछ अपडेट कर दूंगा तो बाय डिफॉल्ट मुझे वही शो होगा। तो ये बाय डिफॉल्ट आ गया, मुझे सिर्फ दोबारा दोबारा चेंज करने की जरूरत नहीं है क्योंकि लास्ट टाइम मैंने यही ऐड करा था। अगर अब आप देखोगे तो सेल नाम से मेरा एक अलर्ट दिख रहा है आपको। अब मैं जैसे इसे ट्रिगर कराऊंगा तो ये क्या करेगा, मेरी पुरानी पोजिशन को क्लोज करेगा। मैं दिखा देता हूँ, जैसे अलर्ट्स होगा अभी आपको दिखा देता हूँ। तो अभी I think हाँ अलर्ट्स हो गया, पुरानी पोजीशन क्लोज करी उनने और नई पोजीशन सेल की डाल दी। तो आपने देखा कि मेरी पुरानी पोजीशन को क्लोज करा उनने और नई पोजीशन डाल दी। तो इस तरीके से फुल्ली ऑटोमेशन काम करता है। काफी लोगों के इंडिकेटर होते हैं जिसमें बाय सेल के सिग्नल होते हैं, तो वो चाहते हैं कि भाई पुरानी क्लोज हो नई डले। तो इस तरीके से आप इस चीज को कर सकते हो। ये मैंने सेल का दिखाया, एज एग्जाम्पल मैं आपको बाय का भी दिखा देता हूँ। ये मैंने अपने पुराने चैनल पर भी दिखा रखा है, फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मैं ये बाय वाला कोड उठा लेता हूँ फुल्ली ऑटोमेशन में, आप देख सकते हो ऊपर वीडियो बना दी मैंने, काफी लेंथ थी 14 मिनट की, फिर भी आपको I think आपको काफी जानकारी मिल गई होगी, I hope. तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, फिर से मैं इधर गया, अब मैं बाय का जो कोड था उसे चेंज कर देता हूँ। मैं रिपीट कर रहा हूँ, ये मैं हॉरिजेंटल लाइन पे इसलिए करके दिखाता हूँ क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं है कि मैं आपको किसी इंडिकेटर पे ये सारी चीजें करके दिखाऊं, क्योंकि उसके लिए सेल सिग्नल के लिए मुझे बैठना पड़ेगा, इसलिए मैं हॉरिजेंटल लाइन का यूज करता हूँ। काफी लोग आईक्यू लेवल से इतने वीक होते हैं, वो करते हैं, कहते हैं कि सर इस पे इंडिकेटर नहीं लगा सकते। अरे क्यों नहीं लगा सकते, ये मैं बार बार अपनी वीडियो में कितनी बार रिपीट करूंगा। चलो कोई नहीं, अभी के लिए मैं बाय का कोड डाल रहा हूं। तो अगर जैसे ये ट्रिगर होगा मैं आपको दिखा दूंगा। पहले हम दिखा देते हैं कि इधर सेल का ऑर्डर है और ये ट्रिगर का दिखाते हैं, ये ट्रिगर हुआ, इधर फटाफट गए, ये देखो सेल गया और यहाँ पर बाय का ऑर्डर आ गया। तो इस तरीके से ये काम करता रहेगा। बस आपको एक बार एपीआई ऐड करनी है और ये आपकी सालों साल तक चलेगी। ऐसा नहीं है कि आपको पीसी ऑन रखना है, ऐसा नहीं है कि आपको पीसी के आगे बैठना है, ये आपके ऊपर है आप कैसे काम करना चाहते हो। मैं ऑटोमेशन पीसी के आगे ही बैठ के काम करता हूँ, ऐसा नहीं है रात को बंद रहता है, ऑटोमेशन रात को चालू रहती है, बट आपके ऊपर आप कैसा करना चाहते हो।
अब काफ़ी लोगों के मन में सवाल आते हैं, सर ये तो बोर्ड चलता रहेगा, हमें बंद करना है तो करेंगे कैसे? तो उसके लिए क्या है कि आपको अलर्ट्स को ऑफ करना पड़ेगा। जैसे कि मेरे अभी सारे अलर्ट्स ऑफ हैं, जो ऑरेंज हैं वो वन कमांड के थे, वो कमांड पूरी हुई उसके बाद ऑफ हो गए। जो रेड हैं वो मैंने खुद ऑफ करे हैं, और जैसे ही मैं अगर इसे मूव करूंगा ये ग्रीन हो जाएगा, ऊपर वाला आप देखोगे ग्रीन हो गया, तो ये एक्टिवेट हो गया। तो अगर मुझे ऑफ करना है मैं इस पर क्लिक करूंगा और ये ऑफ के लिए स्टॉप हो जाएगा। अगर आपको एक साथ करने हैं आप थ्री डॉट पे क्लिक करोगे, ऑल स्टॉप कर दोगे, सारे स्टॉप हो जाएंगे। आपको एक साथ रीस्टार्ट करने हैं, आप रीस्टार्ट ऑल इनएक्टिव करोगे, सारे रीस्टार्ट हो जाएंगे। इस तरीके से पहला कॉन्सेप्ट है कि इस तरीके से आप इस चीज को कर सकते हो। सेकंड कॉन्सेप्ट, मेरी एपीआई में ऑर्डर ना लगे, मैं यहाँ से ऑफ नहीं करना चाहता, उसके लिए आप अपने डैशबोर्ड पे जाओगे और यहाँ पर जाने के बाद अपनी एपीआई पे जाओगे। एपीआई पे जाने के बाद आप इस पे क्लिक करोगे एक्टिवेट पे। जैसे एक्टिवेट पे क्लिक करोगे आपके सामने ग्रे कलर का बटन आ जाएगा, इसका मतलब आपके ऑर्डर अब नहीं लगेगी। आपको दिखा देता हूं मैं एक बार, मैं इधर गया और अभी आप अगर देखोगे तो मेरे Binance अकाउंट में जो लास्ट पोजीशन है वो बाय की है और मैं एक सेल की पोजीशन को ट्रिगर करा रहा हूं आपके सामने। तो सेल की पोजीशन कर, ट्रिगर कराने से पहले मैं अलर्ट्स लोग हटा देता हूं जिससे आपको दिखे कि अलर्ट्स आया है। तो मैंने ये ट्रिगर कराई, यहाँ अलर्ट्स आएगा और वहां पर सेल नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे? क्योंकि एक एपीआई डीएक्टिवेट है। अच्छा जी, सॉरी, एपीआई डीएक्टिवेट थी पर ये ऑर्डर क्यों लगा है मुझे पता चल गया, थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया और मैं एकदम सुन पड़ गया था ये हो कैसे गया, क्योंकि मैंने सेम एपीआई दो अकाउंट में डाल रखी है और मेरा दूसरा अकाउंट ये Binance का देख सकते हो ये एक्टिवेट है। मतलब मैं मैं मल्टी अकाउंट भी काम कर सकता हूँ, यहाँ मल्टी अकाउंट भी ऐड कर सकता हूँ। मेरे पास सात आठ अकाउंट है Binance के, मैं सात आठ अकाउंट पे सिंगल ट्रेड पे सबके ऑर्डर लगा सकता हूँ। तो मैंने क्या करा, सेम अपने अकाउंट की दो एपीआई बना रखी है, तो पहली वाली से ऑर्डर लग गया, मैं इसे एक्टिवेट कर देता हूँ तो अब ये बंद हो गई। अब मैं दोबारा से आपके सामने अगर आप देखोगे कि एक बाय का ऑर्डर, सेल का ऑर्डर है, अब मैं बाय का ट्रिगर कराऊंगा तो बाय का ऑर्डर नहीं जाएगा। आपके सामने ट्रिगर करा देता हूँ। मैं थोड़ा सा शौक हो गया था ऑर्डर कैसे गया, और मेरे को बाद में आइडिया लगा कि हाँ ये इस वजह से गया है। तो अब ये ट्रिगर हुआ, अगर आप देखोगे तो यहाँ मेरा बाय का ऑर्डर नहीं आया। क्यों नहीं आया? क्योंकि मेरी एपीआई एक्टिवेट डीएक्टिवेट है। तो मैंने दो एपीआई ऐड कर रखी थी जिसकी वजह से इस वाली से तो एक्टिवेट डीएक्टिवेट हो गया था, पर दूसरी वाली तो मेरी एक्टिवेट थी, उसकी वजह से ऑर्डर चले गया। अब मैं जितनी बार भी ट्रिगर करूंगा मेरा ऑर्डर नहीं जाएगा। इट्स मीन कि हाँ आपके ऑर्डर नहीं जाएंगे। अगर आपको इमरजेंसी में अपने बॉट को बंद करना है या आप, आप अलर्ट्स को ऑफ कर सकते हो या आप वो कर सकते हो। ये दोबारा अलर्ट्स आया, ऑर्डर नहीं गया। आई होप आपको काफ़ी ज़्यादा जानकारी मिल गई होगी। फिर भी मैं इस तरीके की जानकारी आपको टाइम टू टाइम देता रहूंगा Binance से related. Thank you for watching this video and bye.